राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको तुलसी की जड़ के चार फायदे बताऊँगी कि अगर हम अपने मंदिर में तुलसी की जड़ को इस तरह रखते हैं तो घर से कलेश का नाश होता है और अगर धन नहीं आ रहा तो आना शुरू हो जाता है और अगर बच्चों का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा तो वो भी लगने लग जाता है। अगर आपको लगता है कि आपके घर में बिना वजह का कलेश रहता है तो आप तुलसी की जड़ लें, उसे पीले कपड़े में लपेटकर अपने मंदिर में रखें। आप देखेंगे कि इससे धीरे धीरे घर के कलेश समाप्त हो जाएँगे और अगर बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं तो उनका मन भी पढ़ने में लग जाएगा। और अगर आपको लगता है कि आपके घर में धन नहीं आ रहा है, बहुत मेहनत के बाद भी धन का संचय नहीं हो पा रहा है तो आप तुलसी की जड़ लें और उसे लाल कपड़े में लपेटें और अपने धन रखने के स्थान पर रख लें। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि जो धन है वो संचय होना शुरू हो जाएगा और धन आने के रास्ते भी खुल जाएँगे। तीसरा जो है कि अगर आपको लगता है कि अगर आपके घर में किसी ने कोई जादू टोना किया है तो आप तुलसी की जड़ को लाल कपड़े में लपेटकर अपने मंदिर में रख लें। इससे जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है, वो घर से समाप्त हो जाएगी और अगर किसी का कुछ किया हुआ है तो वो भी अपना जो प्रभाव है नहीं कर सकेगा। और अगर आपको तुलसी की पूजा करने का ध्यान है, लेकिन आप अपने घर में तुलसी का पौधा नहीं रख सकते तो आप तुलसी की जड़ को लाल कपड़े में लपेटकर उसके ऊपर मौली बांधकर अपने मंदिर में स्थापित कर लें और रोज़ शाम को इसके आगे घी का दिया जलाएँ। आपको वही फल मिलेगा जो कि तुलसी के पौधे की पूजा का मिलता है। इस तरह से आप तुलसी की जड़ को अपने घर में रखकर अपने घर के क्लेश, दरिद्रता समाप्त कर सकते हैं। और अगर घर पर कोई जादू टोना हो गया है, वो भी कोई प्रभाव नहीं करेगा और माँ तुलसी आप पर अपनी कृपा बनाए रखेगी। जय माता दी।